नमस्कार दोस्तों आप देख रहें मुबाइल न्यूस 24 और मैहू रूबिने के और बात हो चुका है दोपहर की फटाफट खबरों का भारत के दोदेवसिय दोरे पर आई जर्मनी की चैंसलर एंजला मरकेल ने आज दली में कहा कि हमने हरित शहरी गतिशीलता के लिए भारत जर्मन साज़दारी शुरू की है और हमने इस दिशा में एक बिलियन अमेरिकी डॉलर खर्च किये है इसके साथ युनों ने कहा कि हम त रक्षक कमानडर के अतिरिक्त महानिदेशक के तौर पर पद भार ग्रहन कर लिया है आपको बता दे कि अतीरिक्त महानी देश के तौर पर बदो उन्नत होने से पहले वे फ्लाग आफिसर तट रक्षक बल के दिली स्थित्मों ख्याले में उप महानी देश के पत पर कारे रत थे रधान मंतरी नरेंडर मोदीन दिवसिय थाइलेंड दौरे पर रवाना हो गए हैं जहां उनका यह दौरा व्यपार समुंदरी सुरक्षा एवं संपर्क जैसे प्रमुक शेत्रों में शेत्रिय सहयोग को मजबूत करने पर फोकस होगा आपको बताने कि जौरान वे आसियान भारत पूर्वी एशिया और आरसी ईपी शिखर सम्मेलनों में हिस्सा लेंगे करीब 1400 वाटसेप यूजर्स की जासूसी के मामले में वाटसेप ने केंदर सरकार को अपना जवाब भेज दिया है इस विशेप पर वाटसेप प्रवक्ता ने कहा कि हमारी उच्च प्रात्मिक्ता यूजर्स की निजिता और सुरक्षा है मई में हमने सुरक्षा से जुड़ा मुद्दा सुलजा लिया था और भारतिय वा अंतुराश्ट्री सरकारों को इसके बारे में बता दिया था गौरतलब है कि वाटसेप यूजर्स की जासूसी के मुद्दे पर इन दिनों चर्चाओं का दोर जारी है कांग्रेस के वरिस्ट नेता डीके शिफकुमार के तबियत बिगरने के वजह से कल रात उन्हें बैंगलूरू के एक नीजी अस्पताल में भरती कराया गया है आपको बता दे कि करनाटक कांग्रेस के कद्दावर नेता डीके शिफकुमार कई दिनों तक एडी की हिरासत में तिहार जेल में बंद थे और हालही में दिल्ली उचन्यायाले ने उन्हें 25 लाक रुपे के नीजी मुचलकी पर मनी लॉन्रिंग मामले में जमानत दे दी थी जारकंड में चुनावों की तारीकों की घोशना के साथ ही चुनावायोग ने 80 साल से ज्यादा उमर के बुजर्गों को तौफा दे दिया है जिसके तहत विडाक मत पत्र से घर बैठे मद्दान कर सकेंगे आपको बता दे कि बुजर्गों के साथ यह सुविधा दिव्यांगुकों को भी दी गई है कांग्रेस के राज्यसभा सांसद हुसेन दलवई ने कांग्रेस के अंतरे मध्यक्ष सोनिय गांधी को पत्र लिखकर शिवसेना को समर्थन देने की सला दी है दलवई के मुताबिक प्रतीबा पाटिल और प्रडव मुखर्जी के राश्ट्रपती पत की चुनाओं में शिवसेना ने कांग्रेस का सपोर्ट किया था आज उसी तरह बीजेपी को सक्ता में बेदिखल रखने के लिए कांग्रेस को शिवसेना का समर्थन करना चाहिए गौर तरब है कि महारास्ट्र में भाच्पा और शिवसेना के बीच सीम पद को लेकर कहा सुनी जारी है भारत में बीरोजगारी के आखड़ी चोकाने वाले हैं क्योंकि आक्टोबर में बीरोजगारी के दर 8.5 फीसीदी हो गई है जो पिछले तीन वरसों में सबसे अधिक है सेंटर फॉर मॉनिटरिंग इंडियन एकोनॉमी के ताजा आखड़ों में बताया गया कि बीरोजगारी के दर अगस्त 2016 के बाद सबसे ज्यादा है देश की सबसे बड़ी और सरकारी इंशिरंस कंपनी एलाइसी ने अपने ग्रहाकों के लिए एक खास स्कीम शिरू की है तो आप उसे फिर से शुरू कर सकते हैं आपको बता दी किसके लिए एलाइसी ने स्पेशल रिवाइवल केंपेइन शुरू किया है जो 15 नवंबर 2019 तक चलेगा पश्यमंगाल में आया आईटी खड़कपूर की ओर से दस राज्यों के गरीब परिवारों को नाम मात्र की खीमत पर स्वच्ची उर्जय उपलब्द करानी की परियोजना पर काम शुरू किया गया है आपको बताने की परियोजना के तहे तसंस्थान की ओर से इन दस राज्यों में लगभग 44,000 माइक्रो सोलर डोम उपलब्द कराये जाएंगे लोकास्ता का महापर्व चटपूजा आज देश भर में धूमधाम से बनाया जा रहा है चटपूजा के अवसर पर राष्टपती रामनात कोविंद और ग्री मंत्रिय मिश्याह ने देश भरासियों को चटपूजा की शुपकामनाई दी है गौतलब है कि आज चटपूजा के अवसर पर लोग जहां डूपते हुए सूर्य को अर्ध देंगे तो वही कल सुभा लोग उगते हुए सूर्य को अर्ध देकर सुख शान्त और सिम्रिदी की कामना करेंगे पश्चिम बंगाल की ममता सरकार कश्मीर से 131 बंगाली मजदूरों को वापिस लाने की तैयारी कर रही है और यह फैसला कश्मीर के खुल गाम में पराच मजदूरों के मामले के बाद लिया गया है आपको बता दी कि यह जानकारी मुख्यमंतरी ममता बनर्जी ने पत्रकारों से बाक्षीत के दोरान दी है हर्यारा की मनोहर लाल खटर सरकार ने राज्ये में खेतों में पराली के मामले रोकने के लिए बढ़ावा महत्वपूर कदम उठाया है मुख्यमंतरी मनोहर लाल ने घोशना की कि पराली मामले के सूचना देने वालों को एक हजार रुपे का इनाम दिया जाएगा और सूचना देने वालों के पहचान गुप्त रखी जाएगी इसके साथ युरो ने कहा कि वैया उसके कारण दिल्ली वर रास्ट्री रास्धानी शेत्र में प्रोदूशन नहीं फैल रहा है पंजाब मंत्री मंडल ने शुक्रवार को पंदरवी पंजाब विधान सभा का विशेश सत्र बुलाने के लिए सभी औप चारिकताओं को मंजूरी दे दी है जो गुरू नानक देव जी के 550 वे प्रकाश पर वो को समर्पित 6 नवंबर को बुलाया जा रहा है आपको बता दे कि सत्र की अर्ध्यक्षता उपर राष्ट्रपती वेंकिया नाइडू करेंगे जहां ये विशेश सत्र पहले सिख गुरू के फलसफे और सिख्षाओं के प्रचार एवन प्रसार करने के लिए बुलाया गया है 36 गड के अंतरगत आने वाल हार्तिय राष्ट्री राजमार्ग प्राधीकरन के टोल प्लाजा पर यात्रियों को अब अपनी बारिक अंतजार कर समय बरबाद नहीं करना पड़ेगा दरसल एन्च एई टोल प्लाजा को पूरी तरहा से कैशलेस करने जा रहा है जहां आज इसका ट्राइल होगा आपको बता दे की ट्राइल के बाद इसे एक दिसंबर से सभी टोल प्लाजा पर लागू कर दिया जाएगा आयोध्या में परियतन को बढ़ावा देने के लिए यूपी की योगिया अधितनात सरकार अब वहां भगवान राम पर आधारित डिजिटल म्यूजियम करिर्मान करेगी जहां इस प्रस्ताव को कल यूपी कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है जानकारी के मुताबिक इस प्रोजेक्ट के अंदरगत भगवान राम पर आधारित डिजिटल म्यूजियम, फूड प्लाजा, लेंड्सकेपिंग और भगवान राम की प्रतिमा को शेहर में स्तापित किया जाएगा राजस्तान के सीएम अशोक गहलोत ने का लदिल्ली की तिहार जेल में बंद पूर्व वित्तमंत्री, पी चिदंबरम से मुलाकात की जहाँ ज़रान चिदंबरम के बेटे कीर्ती चिदंबरम भी सीएम के साथ थे वहीं चिदंबरम से मुलकात के बाद गहलोट ने कहा कि हम उमीद करते हैं कि उन्हें जल्द ही जमानत मिलेगी चिदंबरम पर कोई केस है ही नहीं उन्हें साजिश के तहत जेल में बंद किया गया है हिमाचल प्रदेश के कुल्लू और मनाली सहित लाहुल स्पीती की चोटियों पर हलका स्नोफोल होने से प्रदेश के तापमान में गिरावट दर्स की गई है और इससे ठंड लगातार बढ़ रही है मौसम विभाग के द्वारा जानकारी पूर्वा अनुमान के अनुसार आज और कल प्रदेश के उचे शेत्रों में स्नोफोल हो सकता है आईकर विभाग ने टाटा ट्रस्ट के तहत चलने वाली छे संस्थाओं के पंजी करण रद कर दिये हैं जिसमें जमशेत जी टाटा ट्रस्ट, आड़ी टाटा ट्रस्ट तथा टाटा एजुकेशन ट्रस्ट के नाम भी शामिल है आपको बदा दिकिन संस्थाओं ने वर्ष 2015 में ही अपना पंजी करण खत्म कराने और किसी तरह का आयकर छूट दावा नहीं करने का फैसला किया था बिहार की सबसे बड़ी डेरी और सहकारी दुगध उत्पादक समिती सुधा ने आज लोकास्ता के महा पर चटपूजा की दिन अपने उत्पादों की कीमतों में एजाफा किया है जिसके तहत कमफेड का सुधा दूद और उसके दुगध उत्पादों की कीमत में दो रुपे प्रति लेटर के बढ़ोतरी की गई है आपको बता दी कि ये बढ़े हुए दाम आज से ही लागू होंगे तो ये की दो बहर के फटापट खबरें और ऐसी ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चानल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दिये गए नोटिफिकेशन बेल को में दबा दीजिए ताकि आप भी रह सके ऐसी ही तमाम खबरों से अपडेट